नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh पर। आपके साथ मैं हूं सोनाली सिंह। आज स्पीकर पद के लिए मतदान होगा। कुछ ही देर में स्पीकर के लिए वोटिंग की शुरुआत होगी। एनडीए से om birla उम्मीदवार चुने गए हैं, वहीं के सुरेश आईएनडीआईए गठबंधन के उम्मीदवार हैं। चुनाव से पहले एनडीए की बैठक हुई और न सिर्फ एनडीए की बैठक हुई बल्कि आईएनडीआईए गठबंधन की भी बैठक हुई। कुछ ही देर में यानी कि अब से एक मिनट बाद वोटिंग की शुरुआत होगी। लोकसभा की कुल 543 सीटें हैं। वायनाड सीट फिलहाल खाली है। वहीं 7 सांसद ऐसे हैं जिन्हें अभी लोकसभा में शपथ लेनी है। तो ऐसे में अगर हम संख्या की बात करें तो अभी जो सांसदों की संख्या है लोकसभा में वो घटकर 535 हो जाएगी। बहुमत के लिए 268 सांसदों का समर्थन जरूरी है। आपको बता दें कि एनडीए के पास 293 सांसदों का समर्थन है और वाईएसआरसीपी भी एनडीए को समर्थन यानी कि om birla के लिए वोट करने वाला है। और अगर हम आईएनडीआईए गठबंधन की बात करते हैं तो उनके पास 233 सदस्यों का समर्थन है और जो 7 सांसद जिन्होंने अभी शपथ नहीं ली है उसमें आईएनडीआईए गठबंधन के 5 सांसद शामिल हैं जो कि वोटिंग में हिस्सा नहीं ले सकते हैं। तो ऐसे में ये संख्या घटकर 228 तक रह जाएगी। तो ऐसे में om birla के लिए पहले ही एक भरपूर एज मिलता हुआ नजर आ रहा है। अब से थोड़ी ही देर में देखिए लाइव तस्वीरें आप तक हम पहुंचा रहे हैं। कुछ ही देर में स्पीकर के लिए वोटिंग की शुरुआत होगी। आज स्पीकर पद के लिए मतदान होगा। 48 साल बाद ये मौका आ रहा है जब स्पीकर पद के लिए मतदान हो रहा है। एनडीए से om birla जो कि 3 बार के सांसद हैं राजस्थान के कोटा से, उन्हें उम्मीदवार बनाया गया और ये दूसरी बार उन्हें मौका दिया गया। अगर वो दूसरी बार भी चुनाव जीतने में सफल रहते हैं तो भारतीय जनता पार्टी की ओर से ये पहले नेता होंगे जो 2 बार स्पीकर पद के लिए चुने जाएंगे। के सुरेश जो कि 8 बार के सांसद हैं, आईएनडीआईए गठबंधन की ओर से उन्हें उम्मीदवार चुना गया है। तो यानी सीधा मुकाबला om birla versus के सुरेश के बीच है। और इसके पहले दोनों ही दलों के बीच मीटिंग हुई जिसमें कई अहम मुद्दों को लेकर चर्चा की गई, चाहे हम आईएनडीआईए गठबंधन की बात कर लें या फिर एनडीए गठबंधन की। यहां पर दोनों ही दल मजबूती के साथ नजर आ रहे हैं। हालांकि अगर हम संख्या बल की बात करें तो एनडीए के पास भरपूर समर्थन जरूर है, 293 सांसदों का समर्थन है। और अगर हम वाईएसआरसीपी की सांसदों को भी मिला लेते हैं तो कम से कम 300 तक इनका आंकड़ा पहुंच सकता है।
तो बिल्कुल आज स्पीकर के लिए मतदान होगा और कुछ ही देर में स्पीकर के लिए वोटिंग होगी। एनडीए से om birla उम्मीदवार चुने गए हैं, के सुरेश आईएनडीआईए गठबंधन के उम्मीदवार चुने गए हैं। चुनाव से पहले एनडीए की बैठक हुई जिसमें तमाम अहम मुद्दों को लेकर चर्चा हुई। आज 535 सांसद वोट कर पाएंगे, 7 सांसद शपथ नहीं ले पाए हैं। rahul gandi वायनाड सीट छोड़ चुके हैं। सांसदों के आधार पर बहुमत जो है वो तय होगा। बहुमत के लिए 268 वोट जरूरी है और एनडीए के पास 293 सांसदों का समर्थन है। अगर वाईएसआरसीपी के भी अगर हम सांसदों को जोड़ ले तो कम से कम 300 तक का आंकड़ा एनडीए छू सकती है, जो कि यहां पर एक जो पिक्चर है वो कहीं ना कहीं साफ होती नजर आती है। लेकिन अगर यहां पर कुछ गड़बड़ी होती है तो यहां पर आईएनडीआईए के पास भी एक मौका बन सकता है। हालांकि उम्मीद उसकी कम है। 535 सांसद ही आज वोट कर पाएंगे। वजह यह कि 7 सांसद ऐसे हैं जो कि शपथ नहीं लिए हैं और जो वोटिंग होगी वो वोटिंग के बाद रिजल्ट आएगा, रिजल्ट की घोषणा के बाद उन्हें शपथ दिलाया जाएगा। और बड़ी बात यह है कि इन 7 सांसदों में 5 जो सांसद हैं वो आईएनडीआईए गठबंधन के हैं। 233 सांसदों का समर्थन आईएनडीआईए गठबंधन के पास है और 233 में से अगर हम 5 घटा लेते हैं तो 228 सांसद ही वोट कर पाएंगे के सुरेश के पक्ष में।
Shri Shatrughan Prasad Sinha.
Honorable members, I have received 16 notices of motions for election of Speaker. All the notices are in order. Now we will take up the motions for the election of Speaker of the Lok Sabha. I call upon Prime Minister Sri Narendra Modi to move the motion.
महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि श्री om birla जी, जो इस सभा के सदस्य हैं, को इस सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाए।
Sri Rajnath Singh to second the motion.
महोदय, आपकी अनुमति से माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव का मैं समर्थन करता हूं।
Shri Rajiv Ranjan Singh, alias Lalan Singh.
अध्यक्ष महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि श्री om birla जी, जो लोकसभा के माननीय सदस्य हैं, इस सदन के अध्यक्ष के रूप में उनके नाम का मैं प्रस्ताव करता हूं।
Dr. Rajkumar Sangwan to second the motion.
चल रहा है।
महोदय, मैं श्री om birla जी जो इस सदन के सदस्य हैं, उनको अध्यक्ष के रूप में अपना समर्थन देता हूं।
Shri Jitan Ram Manjhi.
अध्यक्ष महोदय, हम श्री om birla जी को, जो मेंबर के हाउस हैं, उनको स्पीकर के रूप में चुनने के लिए प्रस्ताव देता हूं।
Shri Shivraj Singh Chauhan to second the motion.
माननीय अध्यक्ष महोदय, माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव का, माननीय जीतन राम मांझी जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव का मैं समर्थन करता हूं।
Shri Amit Shah.
महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि श्री om birla जो इस सभा के सदस्य हैं, उनको इस सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाए।
Shri Nitin Jairam Gadkari to second the motion.
माननीय अध्यक्ष महोदय, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने इस सभागृह, आदरणीय अमित शाह जी ने जो प्रस्ताव रखा है उसका मैं अनुमोदन करता हूं।
Shri Jadav Prataprao Ganpatrao.
महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि माननीय श्री om birla जी, जो इस सभा के सदस्य हैं, इनको इस सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाए।
Shri Tatkare Sunil Dattaray.
I support the motion moved by Prataprao Jadhav.
Shri Chirag Paswan.
महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि श्री om birla जी, जो इस सभा के सदस्य हैं, को इस सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाए।
Shri Jayant Basumatary to second the motion.
I rise to second the move by Sri Chirag Paswan that Sri Om Birla, a member of the House, be chosen as the Speaker of the House. Thanks.
Shri H.D. Kumaraswamy.
I propose Shri Om Birla ji for the speaker election.
Shri Balashowry Vallabhaneni.
As a speaker of this house.
Shri Kinjarapu Rammohan Naidu.
माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं om birla जी को, जो इस सदन के सदस्य हैं, उनको अध्यक्ष के रूप में चुना जाए, ये प्रस्ताव मैं रखता हूं।
Shri Lavu Krishna Devarayalu. Dr. Indra Hang Suba to move the motion.
I rise to move the motion that Sri Om Birla, a member of this House, be chosen as the Speaker of this House.
Shri Phani Bhushan Chaudhary to second the motion.
Speaker, sir, I second the motion.
Shrimati Anupriya Patel.
अध्यक्ष महोदय, मैं प्रस्ताव करती हूं कि श्री om birla जी, जो इस सभा के सदस्य हैं, उनको इस सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाए।
Shri Kishan Pal. Shri Krishan Pal.
महोदय, मैं इसका समर्थन करता हूं।
Shri Arvind Ganpat Sawant to move the motion.
Item number 12.
Mic is not working. Sir, Honorable Chairman, sir, that Shri Kodikunnil Suresh, a member of this house, be chosen as the Speaker of the House, sir. Thank you.
Shri N.K. Premchandran to second the motion.
Sir, I second the motion moved by my learned friend Shri Arvind Sawant to nominate Shri K. Suresh as the Speaker.
Shri Anand Bhadauria to move the motion.
महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि श्री के सुरेश जी, जो इस सदन के माननीय सदस्य हैं, को लोकसभा का अध्यक्ष चुना जाए।
Shri Tariq Anwar to second the motion.
हाँ महाशय, जो प्रस्ताव अभी रखा गया है के सुरेश जी के लिए, उनको सदन का अध्यक्ष चुना जाए, मैं उसका समर्थन करता हूँ।
Shrimati Supriya Sule.
So
Wait, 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 wait. Mic is Wait, on.
Mic is on.
Wait, wait.
Sir, I would like to move the motion that Shri Kodikunnil Suresh, as a member of the House, to be chosen as the Speaker of the House.
Shrimati Kanimozhi Karunanidhi.
Sir, I second the motion moved by Supriya Sule to choose Thiru Kodikunnil Suresh as the Speaker of the House.
Dr. Virendra Kumar to move the motion. Shri Jual Oram to second the motion.
मेरा साथी वीरेंद्र कुमार जी ने जो प्रस्ताव दिया है उसको मैं समर्थन करता हूं।
Professor S.P. Singh Baghel.
That Sri Om Birla, the member of this house, be chosen as a speaker of this house.
Shri Pankaj Chaudhary to second the motion.
महोदय, मैं प्रोफेसर SP Singh Baghel जी के प्रस्ताव का समर्थन करता हूं।
Shrimati Annapurna Devi to move the motion.
मैं प्रस्ताव करती हूं कि श्री ओम बिरला, जो इस सभा के सदस्य हैं, उनको इस सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाए।
Shrimati Kamaljit Sherawat to second the motion.
आदरणीय महोदय, मैं इस प्रस्ताव को सेकंड करती हूँ।
I now put the motion moved by Shri Narendra Modi and seconded by Shri Rajnath Singh to the vote of the House. The question is that Shri Om Birla, a member of this House, be chosen as the Speaker of this House. Those in favor may say aye. Those against may say no.
I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted. Shri Om Birla is declared elected as the Speaker of this House. Since the first motion moved by Shri Narendra Modi has been adopted, the motions moved thereafter have become infructuous. I invite Shri Om Birla to occupy the chair.
इन्होंने डिवीजन फोर्स नहीं किया है, इसलिए।
We have already
तो बिल्कुल देखिए, om birla को स्पीकर के लिए चुन लिया गया है और ध्वनि मत से यहां पर चुनाव कराया गया। और आपको बता दें, ये बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, स्पीकर om birla चुन लिए गए हैं और ये दूसरी मर्तबा है जब om birla को स्पीकर चुना गया है। महत्वपूर्ण खबर, बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। के सुरेश इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देखिए आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, उनको बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं। और om birla दूसरी बार यहां पर देखिए rahul gandi की भी तस्वीरें आप देख सकते हैं जो कि विपक्ष के नेता चुने गए हैं और rahul gandi ने भी उनसे हाथ मिलाया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनके पीछे किरण रिजिजू आपको दिख रहे होंगे और उनके जस्ट बगल में rahul gandi विपक्ष के नेता के तौर पर वहां पर मौजूद। और देखिए om birla एक बार फिर से लोकसभा के अध्यक्ष चुने गए हैं, लोकसभा के स्पीकर चुन लिए गए हैं और ये पहली बार है जब भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता दूसरी बार, कोई सांसद दूसरी बार स्पीकर के लिए चुना गया है। इससे पहले कांग्रेस के एक सांसद थे जो दो बार स्पीकर बने थे, लेकिन पहली मर्तबा है जब भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता दो बार स्पीकर चुना गया है। तीन बार के सांसद हैं om birla राजस्थान के कोटा सीट से। और PM Modi ने देखिए हाथ जोड़कर अभिवादन किया, rahul gandi हाथ मिलाते हुए नजर आए, कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए नजर आए और किरण रिजिजू भी यहां पर नजर आ रहे हैं। तो om birla स्पीकर चुन लिए गए हैं। के सुरेश उनके सामने खड़े थे जो कि 8 बार के सांसद, और यहां पर ध्वनि मत से ये वोटिंग कराई गई और om birla को एक बार फिर से स्पीकर चुन लिया गया है। जो तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं, om birla अपने स्थान पर विराजमान हो गए हैं और अभी की जो कार्यवाही होगी वो om birla संभालते हुए नजर आएंगे।
Shri Kiren Rijiju ji.
Honorable Speaker, sir, before the business could begin, I would like to thank Sri Bhartruhari Mahtab, who has discharged his duties as Speaker Pro Tem.
He has completed entire proceedings of oath and affirmation very smoothly within 2 days and till the election of the Honorable Speaker this morning. I profusely thank him on behalf of the government and Honorable Prime Minister also. I also thank the panel of chairpersons for their valuable contribution. I also thank the Secretary General of Lok Sabha and staff of Lok Sabha Secretariat who have completed the work within the time frame under the guidance of the Speaker Pro Tem and the panel of chairpersons. On behalf of the entire House, I thank all of them. Once again, I thank all the honorable members for your cooperation.
माननीय प्रधानमंत्री जी।
आदरणीय अध्यक्ष महोदय, ये सदन का सौभाग्य है कि आप दूसरी बार इस आसन पर विराजमान हो रहे हैं। आपको और इस पूरे सदन को मेरी तरफ से मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं। आदरणीय अध्यक्ष जी, मेरी तरफ से आपको शुभकामनाएं हैं, लेकिन इस पूरे सदन की तरफ से भी आपको अनेक अनेक शुभकामनाएं। अमृत काल के इस महत्वपूर्ण कालखंड में दूसरी बार इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दायित्व आपको मिला है और आपका 5 वर्ष का अनुभव और आपके साथ हम लोगों का 5 साल का अनुभव, हम सबका विश्वास है कि आप आने वाले 5 साल हम सबका मार्गदर्शन भी करेंगे और देश की आशा अपेक्षाएं पूर्ण करने के लिए ये सदन अपना दायित्व निभाने में आपकी बहुत बड़ी भूमिका रहेगी। आदरणीय अध्यक्ष जी, हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि विनम्र और व्यवहार कुशल व्यक्ति सफल सहज रूप से होता है और आपको तो उसके साथ साथ एक मीठी मीठी मुस्कान भी मिली हुई है। आपके चेहरे को ये मीठी मीठी मुस्कान पूरे सदन को भी प्रसन्न रखती है।
मुझे विश्वास है आप हर कदम पर नए प्रतिमान, नए कीर्तिमान गढ़ते आए हैं। 18वीं लोकसभा में स्पीकर का कार्यभार दूसरी बार संभालना, ये अपने आप में एक बड़ा नया रिकॉर्ड बनते हम देख रहे हैं। श्री बलराम जाखड़ जी वो पहले ऐसे अध्यक्ष थे जिन्होंने 5 साल कार्यकाल पूरा करके फिर दोबारा उनको स्पीकर बनने का अवसर मिला था। उसके बाद आप हैं जिन्हें 5 साल पूर्ण करने के बाद दोबारा इस पद पर आसीन होने का अवसर मिला। गत 20 साल का एक ऐसा कालखंड रहा है कि ज्यादातर स्पीकर या तो उसके बाद चुनाव नहीं लड़े हैं या तो जीत करके नहीं आए हैं। आप समझ सकते हैं कि स्पीकर का काम कितना कठिन है कि उसके लिए दोबारा जीतना मुश्किल हो जाता है, लेकिन आप जीत करके आए हैं, इसके लिए एक नया इतिहास आपने गढ़ा। आदरणीय अध्यक्ष जी, इस सदन में ज्यादातर हमारे सभी माननीय सांसद आपसे परिचित हैं, आपके जीवन से भी परिचित हैं। और पिछली बार मैंने इस सदन में आपके संबंध में काफी कुछ बातें रखी भी थी और मैं आज उसको दोहराना नहीं चाहता हूं, लेकिन मैं एक सांसद के रूप में और हम सभी सांसद के रूप में आप जिस प्रकार से एक सांसद के नाते काम करते हैं, ये भी जानने योग्य है और बहुत कुछ सीखने योग्य है। मुझे विश्वास है कि आपकी कार्यशैली एज ए सांसद भी हमारे जो फर्स्ट टाइमर सांसद हैं, हमारे युवा सांसद हैं, उनको जरूर प्रेरणा देगी। आपने अपने कार्यक्षेत्र में, संसदीय क्षेत्र में स्वस्थ मां और स्वस्थ शिशु एक कमिटमेंट के साथ जो अभियान चलाया है और सुपोषित मां, इस अभियान को आपने जिस प्रकार से अपने क्षेत्र में प्राथमिकता देकर के खुद को इन्वॉल्व करके किया है, वो वाकई प्रेरक है। आपने कोटा के ग्रामीण क्षेत्रों में हॉस्पिटल ऑन व्हील्स, ये भी एक मानव सेवा का उत्तम काम जो राजनीतिक कामों के सिवाय करने वाले कामों में आपने चुना है, वो भी अपने आप में गांव-गांव लोगों को स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचाने में मदद कर रहा है। आप नियमित रूप से गरीबों को कपड़े, कंबल, मौसम के अनुसार छाता की जरूरत है छाता, जूते, ऐसी अनेक सुविधाएं समाज के आखिरी तबके के जो लोग हैं उनको खोज खोज करके पहुंचाते हैं। खेलों में प्रोत्साहन देना आपके क्षेत्र के युवकों में, ये आपने एक प्राथमिकता के रूप से काम उठाया है। आपके पिछले कार्यकाल में 17वीं लोकसभा में मैं कहता हूं कि संसदीय इतिहास का वो स्वर्णिम कालखंड रहा है। आपकी अध्यक्षता में संसद में जो ऐतिहासिक निर्णय हुए, आपकी अध्यक्षता में सदन के माध्यम से जो सुधार हुए हैं, ये अपने आप में एक सदन की भी और आपकी भी विरासत है। और भविष्य में 70वीं लोकसभा के संबंध में जब विश्लेषण होंगे, उसके विषय में लिखा जाएगा, तो भारत के भविष्य को नई दिशा देने में आपकी अध्यक्षता वाली 70वीं लोकसभा की बहुत बड़ी भूमिका रही है। आदरणीय अध्यक्ष जी, 17वीं लोकसभा में नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक, भारतीय न्याय संहिता, भारतीय साक्ष्य बिल, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, सामाजिक सुरक्षा संहिता, digital personal data protection bill, मुस्लिम महिला विवाह अधिकार संरक्षण विधेयक, transgender persons protection of rights bill, consumer protection bill, direct tax विवाद से विश्वास विधेयक, सामाजिक, आर्थिक और राष्ट्रीय महत्व के ऐसे कितने ही महत्वपूर्ण ऐतिहासिक कानून 17वीं लोकसभा में आपकी अध्यक्षता के अंदर इस सदन ने पारित किए हैं और देश के लिए एक मजबूत नींव बनाई है।
जो कार्य आजादी के 70 साल में नहीं हुए, आपकी अध्यक्षता में इस सदन ने इसको करके दिखाया। आदरणीय अध्यक्ष जी, लोकतंत्र की लंबी यात्रा में कई पड़ाव आते हैं। कुछ अवसर ऐसे होते हैं जब हमें कीर्तिमान स्थापित करने का सौभाग्य मिलता है। 17वीं लोकसभा में उपलब्धियां, मुझे पूरा विश्वास है देश आज भी और भविष्य में उसका गौरव करेगा। आज देश अपनी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए भारत को आधुनिक बनाने की दिशा में जब हर तरह से प्रयास हो रहे हैं, मैं मानता हूं कि ये नया संसद भवन भी अमृतकाल के भविष्य को लिखने का काम करेगा और वो भी आपकी अध्यक्षता में। नए संसद भवन में हम सबका प्रवेश आपकी ही अध्यक्षता में हुआ और आपने संसदीय कार्यप्रणाली को प्रभावी और जिम्मेदार बनाने का कई महत्वपूर्ण फैसले लिए हैं और इसलिए लोकतंत्र को मजबूती देने में मदद मिली है। लोकसभा में हम पेपरलेस डिजिटल व्यवस्था से आज काम कर रहे हैं। पहली बार आपने सभी माननीय सांसदों को ब्रीफिंग के लिए एक व्यवस्था खड़ी की। इससे सभी माननीय सांसदों को भी आवश्यक रेफरेंस मटेरियल मिला। उसके कारण सदन की चर्चा अधिक पुष्ट हुई और ये आपका एक अच्छा इनिशिएटिव था जिसने सांसदों में भी विश्वास पैदा किया, हाँ मैं भी कुछ कह सकता हूं, मैं भी अपने तर्क दे सकता हूं। तो एक आपने अच्छी व्यवस्था को विकसित किया है। आदरणीय अध्यक्ष जी, G20 Bharat की सफलता के एक महत्वपूर्ण पृष्ठ है, लेकिन बहुत कम चर्चा हुई है, वो है P20। और आपके नेतृत्व में G20 देशों के जो पीठासीन अधिकारी हैं, स्पीकर्स हैं, उनका सम्मेलन आपकी अध्यक्षता में हुआ और अब तक P20 के जितने सम्मेलन हुए हैं उसमें ये ऐसा अवसर था कि दुनिया के सर्वाधिक देश आपके निमंत्रण पर भारत आए और बहुत ही उत्तम प्रकार के निर्णय उस समिट में हुए और उसने विश्व में भारत की लोकतंत्र की जो प्रतिष्ठा है उसको गौरव देने में बहुत बड़ा रोल अदा किया है। आदरणीय अध्यक्ष जी, ये हमारा भवन, ये सिर्फ चार दीवारें नहीं है। हमारा ये संसद 140 करोड़ देशवासियों की आशा का केंद्र है। संसद की कार्यवाही, जवाबदेही और आचरण हमारे देशवासियों के मन में लोकतंत्र के प्रति जो उनकी निष्ठा है उसको और अधिक मजबूत बनाता है। आपके मार्गदर्शन में 17वीं लोकसभा, उसकी प्रोडक्टिविटी 25 साल के हाईएस्ट लेवल पर 97% रही और इसके लिए सब माननीय सदस्य तो अभिनंदन के अधिकारी हैं, लेकिन आप विशेष अभिनंदन के अधिकारी हैं। कोरोना जैसे मुश्किल कालखंड में आपने हर सांसद से व्यक्तिगत फोन पर बात करके उनका हाल पूछा। कहीं किसी सांसद की बीमारी की खबर आई तो आपने सदन के अध्यक्ष के नाते व्यक्तिगत रूप से उसकी चिंता की और वो सभी दल के सांसदों से जब मुझे सुनने को मिलता था, मुझे बड़ा गर्व होता था कि जैसे आप इस सदन के परिवार के मुखिया के रूप में उस कोरोना कालखंड में भी व्यक्तिगत चिंता करते थे। कोरोना काल में भी आपने सदन का काम रुकने नहीं दिया। सांसदों ने भी आपके हर सुझाव को सर आंखों पर चढ़ाया। किसी को ऊपर बैठने के लिए कहा तो वो वहां जाके बैठा, किसी को दूसरे जगह भी जाके बैठने के लिए कहा तो वो भी बैठा, लेकिन देश के काम को किसी ने रुकने नहीं दिया। लेकिन आपने ये जो फैसले किए उसका परिणाम है कि हम उस कठिन कालखंड में भी कार्य कर पाए। और ये खुशी की बात है कि कोरोना काल में सदन ने 170% प्रोडक्टिविटी, ये अपने आप में दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी खबर है।
आदरणीय अध्यक्ष जी, हम सब चाहते हैं कि सदन में आचरण, सदन के नियमों का पालन हम सब करें और आपने बड़े सटीक तरीके से, संतुलित तरीके और कभी कभी कठोरता के साथ भी फैसले लिए हैं। मैं जानता हूं कि ऐसे निर्णय आपको पीड़ा भी देते हैं, लेकिन सदन की गरिमा और व्यक्तिगत पीड़ा के में आपने सदन की गरिमा को पसंद किया और सदन की परंपरा को बनाने का प्रयास किया। ये साहसपूर्ण काम के लिए भी आदरणीय अध्यक्ष जी आप अभिनंदन के अधिकारी हैं। मुझे विश्वास है आदरणीय अध्यक्ष जी, आप तो सफल होने ही वाले हैं, लेकिन आपकी अध्यक्षता में ये 18वीं लोकसभा भी बहुत सफलतापूर्वक देश के नागरिकों के सपनों को पूर्ण करेगी। मैं फिर एक बार आपको इस महत्वपूर्ण दायित्व के लिए और देश को विकास की नई ऊंचाइयों पर ले जाने वाले इस सदन की अध्यक्षता के लिए हृदय से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बहुत बहुत बधाई देता हूं।
Shri Rahul Gandhi ji.
Speaker, sir, I'd like to congratulate you for your successful election, for the second time that you have been elected. I'd like to congratulate you on behalf of the entire opposition, on behalf of the India Alliance. Speaker, sir, this House represents the voice of India's people. And you, Speaker, sir, are the final arbiter of that voice. Of course, the government has political power, but the opposition also represents the voice of India's people. And this time, the opposition represents significantly more voice of the Indian people than it did last time. Speaker, sir, the opposition would like to assist you in doing your work. We would like the House to function often and well. Speaker, sir, it is very important that cooperation happens on the basis of trust. It is very important that the voice of the opposition is allowed to be represented in this House.
I'm confident that you will allow us to represent our voice, allow us to speak, allow us to represent the voice of the people of India. Speaker, sir, the question is not how efficiently the House is run. The question is how much of India's voice is being allowed to be heard in this House. So the idea, Speaker sir, so the idea that you can run the House efficiently by silencing the voice of the opposition is a non-democratic idea. And this election has shown that the people of India expect the opposition to defend the Constitution, the Samvidhan of this country. And we are confident that by allowing the opposition to speak, by allowing us to represent the people of India, you will do your duty of defending the Constitution of India. I'd like to once again congratulate you, Speaker sir, and also all the members of the House who have won their election. Thank you very much.
Shri Akhilesh Yadav ji.
Lok Sabha के नवनिर्वाचित अध्यक्ष जी को मैं बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूं। जहां प्रधानमंत्री जी और हमारे साथी लीडर ऑपोजिशन ने आपको बधाई दी है, वहीं मैं भी उनसे जुड़ करके आपको बधाई देना चाहता हूं। आप इस सदन के स्पीकर दोबारा चुने गए हैं। आपके पास 5 साल का जहां अनुभव रहा है, वहीं आपके पुराने और नए सदन का भी आपको अनुभव रहा है। मैं अपनी तरफ से, अपने साथ के सभी सदस्यों की तरफ से बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। जिस पद पर
Okay.
आप बैठे हैं, इससे बहुत गौरवशाली परंपराएं जुड़ी हुई हैं और हम सब यही मानते हैं कि बिना भेदभाव के आगे बढ़ेगा और लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में आप हर सांसद और हर दल को बराबरी का मौका और सम्मान देंगे। निष्पक्षता इस महान पद की महान जिम्मेदारी है।